तो भगवान इस जगत के अंदर भी हैं और बाहर भी हैं। श्रीपाद मध्वाचार्य जी कहते हैं भगवान इस जगत के अंदर भी हैं इसका पालन पोषण करने के लिए, भगवान इस जगत के बाहर भी हैं इसको, आ, इसको कंट्रोल करने के लिए। तो इसलिए बोले, उपनिषदों में ऐसा आता है कि भगवान तो अंदर भी हैं बाहर भी हैं। अब ये चीज बड़ी अचिंत्य है। कहते हैं भाई कोई व्यक्ति अंदर भी हो सकता है या बाहर हो सकता है। जैसे कमरे के यहाँ तो कोई अंदर हो सकता है या बाहर हो सकता है। हम कहें भाई तो ये तो अंदर भी है और बाहर भी है। कहता है भाई ये कैसे हो सकता है जी, अंदर बाहर दोनों कैसे हो जाएंगे जी। लेकिन भगवान की विशेषता यह है कि भगवान सृष्टि के अंदर भी हैं, सृष्टि के बाहर भी हैं। सृष्टि के अंदर भी हैं ऐसा पालन करता है, सृष्टि के बाहर भी हैं कंट्रोल करने वाले हैं। भगवान दूर भी हैं पास भी हैं। कहता है लो यार कैसी बातें कर रहे हो यार तुम, बताओ कोई व्यक्ति यहाँ तो पास होता है यहाँ दूर होता है, लेकिन भगवान की विशेषता यह है कि भगवान पास भी हैं दूर भी हैं। जो उनके भक्त हैं भगवान उनके पास हैं, जो नास्तिक हैं भगवान उनसे दूर हैं। सो that is भगवान नजदीक भी हैं और भगवान पास भी हैं। वाह क्या बात है। तो that is अच्छा, भगवान सृष्टि करने वाले भी हैं और भगवान नष्ट करने वाले भी हैं। कहते लो जी सृष्टि जो कर रहा है वो, वो नष्ट क्यों करेगा भला, भगवान ये भी करते हैं भगवान वो भी करते हैं। लेकिन भगवान क्या करते हैं, देखिए यहाँ पर सबसे पहला जो श्लोक था उसमें आ रहा था किस प्रकार से जो भौतिक पदार्थ हैं अगर उनमें भी आ, उनका अस्तित्व है तो भगवान की वजह से। उसके बाद फिर आया कि इवन जो जीवात्माएं हैं, जीवात्माओं को अगर शक्ति प्रदान करने वाले हैं, वो कार्य कर पा रही हैं, वो भी भगवान से ही है। और फिर अब आ गए हम देवी देवताओं के पास। देवी देवताओं के पास भी शक्ति है वास्तव में भगवान से ही है। ओके, तो इसलिए यहां पर है इस प्रकार श्री भगवान जो सारे ब्रह्मांडों के स्वामी हैं, देवताओं ओके मनुष्य तथा निम्न पशुओं में भी अवासित सारे ग्रहों का पालन पोषण करने वाले हैं। इवन देवताओं के पास भी शक्ति है वो भगवान से है। एक समय ऐसा हुआ देवताओं ने, ने युद्ध लड़ा राक्षसों के साथ, घमासान युद्ध था और हरा दिया उनको। तो सबके सब बड़ा पार्टी मना रहे थे, सब अपना जूस वूस खोल कर सोमरस, उनके उनकी वहां की शैंपेन है बेसिकली, वो सोमरस पी रहे थे, चीयर्स चीयर्स, या या मैन, बहुत बढ़िया गया यार, अरे हरा दिया हमने उन राक्षसों को। आ, आ। भगवान को ना घमंड बिल्कुल पसंद नहीं आता। अरे अरे यार घमंड आ गया तुम लोगों के अंदर। तो भगवान उनके पास एक ब्राह्मण रूप में पहुंचे, कहते हे देवताओं मेरा प्रणाम स्वीकार करें। हाँ बालक तुम भी लोग क्या भाई सोमरस? कहते नहीं नहीं मुझे सोमरस नहीं चाहिए, वो मेरी माँ घर में चूल्हा जला रही थी, आग नहीं जल रही थी, अगर एक ही घास का तिनका जल जाता तो इस घास के तिनके को हम भूस घास फूस में डाल देते और चूल्हा जल जाता तो घर में खाना बन जाता। अरे <laughs> ऐसे टुच्छा काम तो हमारे पास लेकर के आए, तुम्हें पता अभी हम क्या करके आ रहे हैं, हम तो अभी राक्षसों को हरा करके आ रहे हैं। अरे आप लोग तो बहुत शक्तिशाली हो। हाँ है तो बात तो सही है वैसे, बस मेरा एक छोटा काम कर दीजिए, ये घास का तिनका जल जाएगा ना तो हम इसको अंगीठी में डाल देंगे, तो फिर उसके बाद जल जाएगा तो हमारा चूल्हा जल जाएगा, आज माँ खाना बना देगी। हाँ हाँ जी भाई कोई क्यों नहीं, बिल्कुल जला देंगे। कौन जलाएगा? अग्निदेव भाई आओ भाई अपनी फ्लेम निकालो जरा।
तो यहाँ रख दिया, उसने फ्लेम छोड़ी, तो पहले अपने हाथ से छोड़ी, उंगलियों से छोड़ी, फिर हाथ से छोड़ी, फिर दोनों हाथों से छोड़ी, पूरी फ्लेम लगा दी, सारा गैस का सिलेंडर खाली हो गया, लेकिन जला नहीं। ये तो सर ये घास का तिनका जला ही नहीं, अग्नि क्या हो गया भाई, क्या तुम्हारी अग्नि में ऊष्मा चली गई? कहते हैं नहीं जी ऊष्मा नहीं, उसके घास के तिनके आसपास का सब कुछ जल गया लेकिन तिनका नहीं जला, यानी ऊष्मा तो काम कर रही है लेकिन तिनके पे काम नहीं कर रही। कहते अच्छा भाई फला फला देवता बोला, फला फला देवता भी है, फला फला देवता ने भी उसके ऊपर झाड़ फूक अपनी पूरी कर ली। यार आसपास तो पूरा तहस नहस हो गया, तिनके कुछ नहीं हो रहा यार। तो इंद्र ने कहा अरे यार तुम लोग ज्यादा पी लिए हो, मैं करता हूं। उसके बाद अपना वज्र लेकर के आए, पूरा उसमें जो है सारी अग्नि उसमें छोड़ दी, फाइनली फाइनली उसमें जो है स्पार्क निकलनी शुरू हो गई। हो लगता है इसकी बैटरी भी खत्म हो गई है। लेकिन नीचे देखा घास का तिनका ये तो जला ही नहीं। तो फिर ब्राह्मण ने कहा कोई बात नहीं, आप लोगों से घास का तिनका नहीं जल रहा है, मैं कहीं और देखता हूँ, कोई बात, मैं आज कहीं और बंदोबस्त करता हूँ घर में, लेकिन चूल्हा तो जलना है ना, कोई बात नहीं, हम तो बड़ी उम्मीद लेकर के आए थे कि देवता लोग बड़े शक्तिशाली हैं, लेकिन तिनका भी नहीं जला पाए, कोई बात नहीं, आप लोग बड़े महान हैं, आप लोगों की जय हो जय हो। कहते हैं एक मिनट भाई, हमारे सारे नशे उतार दिए तुमने, हैं, ये बताओ तुम हो कौन? क्योंकि इस प्रकार से हमारी ग्रुप में चौपसी करने वाला अब तो कोई पैदा हुआ नहीं है, ये सिर्फ नारायण करवाते हैं। बता दो जी कौन हो? कहते आपने बिल्कुल सही पहचाना, मैं नारायण ही हूँ। अरे प्रभु सॉरी प्रभु, सॉरी सॉरी, गलती हो गई हमसे, बहुत बड़ी गलती हो गई हमसे, हमको माफ कर दो, हम लोग बहुत चौड़े हो गए थे, फूल गए थे, गुप्पा हो गए थे हम लोग। तो भगवान किसका उद्धार कब कैसे करेंगे? देवताओं का, देवताओं में शक्ति भगवान से ही है। पीछे से अगर भगवान अपनी होलसेल सप्लाई बंद कर देंगे, ये तो रिटेल वाले हैं, भगवान होलसेल सप्लाई कर देंगे, ये तो तो देवता लोग भी कुछ नहीं कर सकते। एक्चुअली ना देवी देवताओं के पास जब जाते हैं हम, हमारी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं देवी देवताओं के पास जाकर के। वहां से भगवद गीता के सातवें अध्याय भगवान बता रहे हैं वो शक्ति मेरे से ही आती है। भगवान की शक्ति से ही देवी देवता भी कार्य कर पाते हैं, सफलता मिल पाती है। ओके तथास्तु क्या उसका काम हो गया, अरे लेकिन वो शक्ति वास्तव में भगवान से ही है। इस बात को समझना। इसीलिए जितने भी देवी देवता हैं उनका ओरिजिनल फॉर्म जो है वो विष्णु फॉर्म है। So like Agni also has got original form which is Vishnu form. Indra की जो ओरिजिनल फॉर्म है that is Vishnu form. इसके बाद भगवान अपनी पोस्ट बनाते हैं, ओके इस दुनिया के अंदर चलाने के लिए वील have post, जो कि इस दुनिया में जो लोग हैं फिर वो पुण्य करते हैं, they become देवी देवता, और देवी देवता वाला काम करने के बाद वो अपना कार्य कर पाते हैं, तो उनके व्रत रखता है तो उनकी इच्छा पूरी कर पाते हैं। लेकिन एक्चुअली ये ताकत भी उनको कहाँ से प्राप्त होती है?
ये ताकत अगर उनको प्राप्त होती है तो भगवान से प्राप्त होती है। तो इसीलिए ओरिजिनली जितने भी देवी देवता हैं ये सबके सब एक्चुअली विष्णु फॉर्म्स में वैसे हैं। उसके बाद फिर उनके एक्सपेंशन हैं जो कि इस जगत के अंदर आते हैं, जो पोस्ट आती हैं। अब वो Shiv ji is not a post, हालाँकि शिवजी भी भगवान का ही विस्तार है, लेकिन शिवजी भी इस बात को बार बार एस्टेब्लिश करते हैं मेरे को भी शक्ति प्राप्त होती है तो भगवान से प्राप्त होती है। एक समय एक राक्षस से शिवजी युद्ध कर रहे थे, तो ये ब्रह्म वैवर्त पुराण में आती कथा आती है, कथा। तो लड़, लड़ रहे थे और ये इतना शक्तिशाली राक्षस था, ये लड़ रहे हैं लेकिन ये मतलब, और इसने जो है अब तो सारे एकदम निरस्त कर दिया इनको, है नहीं जी कोई अस्त्र शस्त्र कोई, एकदम ऐसे खड़े हो जैसे भक्त मंगल आरती में खड़ा होता है ना, शिव जी ऐसे खड़े हो गए, कहते हैं। तब उन्होंने फिर प्रार्थना की भगवान से, कहते हैं भगवान आप आएँगे और आप ही मेरी मदद करिए। तब भगवान ने खुद अपना विस्तार किया नंदी के रूप में, कि Nandi will be there as a very special वाहन फॉर लॉर्ड शिवा। तो उनको बुल के रूप में जो प्राप्त हुए, बैल के रूप में प्राप्त हुए। और दूसरा फिर भगवान ने क्या किया, अपने सुदर्शन चक्र का विस्तार किया त्रिशूल के रूप में, तो त्रिशूल प्राप्त कराया। फिर इस प्रकार से ये त्रिशूल और बैल के ऊपर बैठ करके फिर शिवजी ने युद्ध लड़ा और उस राक्षस का वध किया। तो इवन शिवजी को भी अगर सब कुछ प्राप्त होता है तो वो वास्तव में भगवान से प्राप्त होता है। और आ, एक बार ऐसे ही कंफ्यूजन हो रखी थी शिव भक्तों के अंदर और विष्णु भक्तों के अंदर कि नहीं नहीं शिव बड़े हैं, नहीं विष्णु बड़े हैं, नहीं शिव बड़े हैं, नहीं विष्णु बड़े हैं। कहते ऐसा करते हैं मैच करा लेते हैं, जो जीता वो सिकंदर, ठीक है जी ओके। तो विश्वकर्मा जी को बुलाया गया और उन्होंने बिल्कुल सेम डिजाइन के धनुष बनाए और सेम डिजाइन के तीर बनाए, दोनों को जो है धनुष बाण दिए गए। तो दोनों में फिर युद्ध होना शुरू हुआ। जब दोनों में युद्ध होना शुरू हुआ तो भगवान विष्णु ने क्या किया, जितने भी शिवजी के तीर थे वो काट दिए। उसके बाद फिर तीर छोड़ दिया जब शिवजी की ओर, तो शिवजी के पास तीर आ रहा है, तो शिवजी ने फिर अब ये अपना जो धनुष था ये छोड़ दिया और छोड़ करके भागे, और विशेष रूप से उन स्थानों पर भागे जहाँ पर लोगों को लगता था कि शिवजी परम भगवान है। तब ये देखा अरे शिवजी विष्णु के तीर, अरे, तो सबके मुँह खुले खुले रह गए, पता लग गया अरे वास्तव में परम जो है वास्तव में विष्णु है और विष्णु तो कृष्ण से आ रहे हैं। तो उन्होंने जो धनुष छोड़ा था ये धनुष गिरा था मिथिला के अंदर, और फिर इस, इसको फिर आगे जाके भगवान श्री राम ने उठाया था, उसको तोड़ दिया था, जिसको बड़े बड़े क्षत्रिय नहीं उठा पाते। भाई शिव जी का धनुष है कौन उठाएगा, जिन्होंने उठाया उन्हीं कमर बोल गई, आयोडेक्स लगाई उन लोगों ने, कहते अरे भाई हमारा तो लिगामेंट टीयर हो गया हमारा, इसको झटके से उठाया, तो सबने मिलकर के उठाया। उसके बाद फिर घर में मसाज वगैरह, मसाज थेरेपी गई, दे वेंट टू केरला आयुर्वेद, और वहाँ पे जाके स्पेशल मसाज पैकेजेस लिए उन्होंने। शिव जी का धनुष उठाने के बाद भाई साहब ऐसे ही होता है। लेकिन शिव जी जो कि सारे देवताओं के भी महादेव हैं, इसलिए उनका नाम देवादिदेव महादेव है। लेकिन परम ईश्वर जो है वास्तव में किस प्रकार से विष्णु है, नारायण है, अल्टीमेटली श्री कृष्ण है, ये बात को भी एस्टैब्लिश किया उन्होंने। तो देवी देवताओं को अगर शक्ति प्राप्त होती है तो नहीं से प्राप्त होती है। इसलिए जब भगवान श्री कृष्ण प्रकट हुए थे तो उस वक्त उनके दर्शन करने के लिए शिव जी आए थे।
तो कह रहे थे अलख निरंजन, अलख निरंजन। तो यशोदा मैया जो है ने जब देखा इतना लंबा चौड़ा बाबा कहाँ से आया ये, तो अंदर लेकर के चली गई थी वो, कृष्ण को अंदर ले जाओ, अंदर ले गई वो। लेकिन कृष्ण, लेकिन कृष्ण रोए जाए रोए जाए, यशोदा मैया कहीं आज तो पता नहीं कृष्णा चुप ही नहीं हो रहा है, क्या हो गया ये। तो एक गोपी ने कहा ऐसा करना है यशोदा, बाहर बाबा आए हैं, बाबा का आशीर्वाद दिला दे, बच्चा चुप हो जाएगा। अरे लेकिन बाबा बड़े खतरनाक दिखते हैं, बड़े लंबे चौड़े बाबा हैं तो। कहते हैं लेकिन जैसे भी हैं आशीर्वाद दिला दे। तो बड़े ही मतलब हिचक के साथ कृष्ण को समेटते हुए बाहर आई। कहते हैं बाबा आप कहाँ से आए हैं? कहते हैं हम कैलाश से आए हैं, अलख निरंजन। अलख निरंजन का मतलब होता है जिसको व्यक्ति अपनी भौतिक दृष्टि से नहीं देख सकता उसको बोलते हैं अलख निरंजन। तो वास्तव में कृष्ण को हम अपनी भौतिक दृष्टि से नहीं देख सकते। तो इसी भाव से आए प्रभु यदि आप चाहेंगे तो ही मैं आपको देख पाऊंगा, आपको भला कौन देख सकता है। तो इस भाव के साथ शिव जी आए हैं। तो वहां पर फिर यशोदा मैया ने जब कृष्ण को दिखाया और जब कृष्ण ने दर्शन किए, सॉरी कृष्ण ने दर्शन किए शिव जी के, शिव जी ने दर्शन किए शिव जी कृष्ण के, कृष्णा इमीडिएटली स्टॉप वीपिंग। अब इनके आंसू रुक गए थे, अब शिव जी के आंसू शुरू हो गए। कहते अरे मेरे प्रभु मेरे नाथ, मेरी डोरी तेरे हाथ, अरे बस कैलाश के बाबा संतुष्ट हुए। उसके बाद जन Krishna came inside, even Shivji also came to have darshan of Krishna जब वो आ, आए हैं यशोदा मैया के यहाँ पर। तो इसलिए भगवान श्री कृष्ण जो है किस प्रकार से पूरे ब्रह्मांड के पूरे जगत के स्वामी हैं, तो भगवान श्री कृष्ण है वास्तव में। एक समय ऐसा हुआ था ब्रजवासियों में चर्चा चल रही थी कि कृष्ण तो काले हैं, नंद महाराज तो गोरे हैं, लड़का काला कैसे हो गया, ये जरूर कोई राक्षस का बेटा है, पक्की बात। ये बात को हमें जाकर बताना चाहिए नंद महाराज को, क्या आपके घर में राक्षस का बेटा आया हुआ है, खतरा है। तो पहुंच गए, देखिए नंद महाराज आज बड़ी गंभीर समस्या लेकर के आए हैं, हमने चर्चा की है कि आपका बेटा कृष्ण जो है ये किसी राक्षस का बेटा है। नंद महाराज ने कहा हाँ बात तो सही है, वैसे काले रंग का है, वैसे काले तो राक्षस ही होते हैं, तो इसलिए हो सकता है ये राक्षस का पुत्र है, बात तो सही है वैसे। नहीं नहीं नहीं, ये ना राक्षस का पुत्र नहीं हो सकता, इसने पूतना को मारा है, इसने क्या राक्षस को मारा है, राक्षस होता राक्षस हो राक्षस थोड़ी मारेगा। तो भाई ब्रजवासी ने कहा बात तो ऐसे सही है वैसे, नहीं नहीं नहीं, फिर ये फिर ये राक्षस का पुत्र नहीं है, फिर ये फिर फिर ये कोई देवी देवता का पुत्र होगा, ये तुम्हारा पुत्र नहीं है, कोई काले रंग का देवता होगा ना भाई, शनि भी तो काले हैं, ऐसे किसी काले देवता का पुत्र होगा, तुम्हारा पुत्र नहीं है ये। हाँ बात तो सही है वैसे, किसी देवी देवता का पुत्र होगा ये। हाँ कहते नहीं नहीं वो भी संभव नहीं है, क्योंकि ना मैं देखा देवताओं का राजा इंद्र आकर के ना इसके आगे बत्ती घुमाया था, जब हमने वो पर्वत उठाया था ना इसने, उसके बाद फिर वो कोने में क्या पूरा मुकुट उकुट नीचे उतारा था, ऐसे ही उसका हाल था, बत्ती वत्ती घुमा रहा था। तो देवता होता, देवताओं का राजा इसके आगे बत्ती भला कैसे घुमाता? कहते बात तो सही है वैसे, तो देवताओं का पुत्र भी नहीं है। तो फिर ये ना शिवजी का होगा ये अवतार होगा कोई। हाँ ये भाई दमदार बात बोल दी, लेकिन नहीं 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 भाई, अगर ये शिवजी का अवतार होता ना अगर, तो शिवजी के अपने अवतार के दर्शन करने आते क्या? हमारे यहाँ पर आए थे कैलाश से बाबा आए थे अलख निरंजन अलख निरंजन करते हुए। कहता नहीं नहीं नहीं, कहता बात तो वैसे ये भी सही है वैसे, यार फिर एक ही ऑप्शन बचती है फिर, ये नारायण है, ये नारायण है ये। हाँ ये बात तुमने सही बोल दी भाई, नारायण है ये। नहीं नहीं, ये भी नहीं हो सकता, नारायण बड़े ना प्रभु हैं वो तो, वो चोरी करके खाएँगे, ये तो चोरी करके खाता है तो कभी किस गोपी घर में चोरी, कभी किस गोपी के घर में चोरी, गाय के बछड़े की जब पूंछ पकड़ करके झूला झूलता है ये, नारायण ऐसी हरकतें करेंगे? नहीं नहीं नहीं, अरे वो हो, देखो फिर तो लास्ट ऑप्शन नहीं बचती है, ये नंद महाराज का और यशोदा मैया का लाला है, खत्म। चलो जी डिस्कशन खत्म हो गया जी, मीटिंग खत्म हो गई जी, चलो हो गया, चलो जी, चलो वापस चलो अपने अपने घरों में चलो जी। ये तो नंद महाराज का यशोदा मैया का लाला है ये तो। तो वैसे तो भगवान इस जगत के स्वामी हैं, लेकिन अक्सर लीलाएँ करते हैं किसके लिए? जो भक्त हैं उनके कल्याण करने हेतु भगवान लीलाएँ भी करते हैं। इसे भगवान गीता में बोल रहे हैं परित्राणाय साधुनाम विनाश च दुष्कृताम, यानी कि साधुओं की रक्षा करना, दुष्टों का संहार करना। ऐसी पहला काम जो है ना वो भगवान का अपना खुद का काम है, यानी कि दुष्ट, यानी जो साधु हैं उनकी रक्षा करना, उनका पोषण करना, उनको दर्शन देना, उनको आशीर्वाद देना, परित्राणाय साधुनाम is the first thing. फिर वो जो दूसरा है विनाशाय च दुष्कृताम, ये सेकेंडरी पर्पस है। कहते हैं ये तो दरोगा वाला काम कोई भी कर देगा, क्या दुष्ट है भाई, बहुत सारे दुष्ट इकट्ठा हो गए तो ठीक है कोरोना ले आता हूँ, मर लो एक साथ ही, ओ जी एक साथ ही मर गए बेचारे, चलो भूकंप आ गए, सारे सारे एक साथ ही अंदर दब गए, यहाँ ज्वालामुखी फट गया फट, सारे सारे वही राक्षस वहीं पर उनकी बुर्जी बन गई उनकी। तो इसीलिए दुष्टों का नाश करने के लिए भगवान को खुद नहीं आना पड़ता, वो भी कर लेते हैं, भगवान बीच में आते कहते हैं ये साइड बिजनेस है, वो भी कर लेते हैं यार, कोई नहीं, that's okay. लेकिन भगवान का मेन बिजनेस है भक्तों को पोषण देना, उनको, उनको दर्शन देना, उनकी भक्ति को का फल उनको देना, ये भगवान के आने का मुख्य कारण है।
Please take a moment to subscribe and press the bell icon on the YouTube app to never miss.